वो बंते जी का जो परिवर्तन हुआ था वो जो परिवर्तन हुआ था कि 1950 में जब बाबा साव का लेक पड़ा था भगवान बुद्ध और उनकी धम का भविश्य को संपादक थे महाबोधी पत्रका के और महाबोधी सोसाइटी वो काम कर रहे थे कारे रात थे तो कल बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बताई ये हमारी चोंके जनल सुताबदी है और ये 26 अगस्त 2025 तक अनरबरत रूप से चलती रहेगी इसके कारिकरम चलते रहेंगे इसके लिए आपको तयारी रखने है कभी कहीं भी कोई कारिकरम हो सकता है तो आपके लिए बहुत केंद्र की तरफ से इस सताबदी वर्स में जो प्रिवेश कर चुके हो इस अब सर्फ आपको सभी को जो है शुक कामना है अंते जी के जनब दिन की आप सभी सुखी होंगे ऐसा में समझता हूं और हमारे अध्याते में गुरू बंते जी की सिछाओं का आप आनंद ले रहे होंगे कैसी उंबीद है कि चैसी उंबीद करता हूं र благता हूं जो कुछ को है आज में अपनी तरफ से कुछ नहीं कोऊगा ये भंते जी कई 20 साल भारत के अंदर रहे 1944 से लेके 1964 तक और उन्होंने भारत ही नहीं लंका तिब्बत और बर्मा का कुछ हिस्सा इसमें अच्छी तरह से उन्होंने देखा मंतेजी ने लेकिन वो काफी समिटों के संपर्क में थे जो कि वो विक्कू बन चुके थे उनकी दिख्छा हो गई थी इकल बताया था आदे धंचारी बोधी प्रिकास जी ने वो विक्कू बन चुके थे और काफी भर्मन किया उन्होंने यतनी हमको जानकारी नहीं है आपको भी नहीं होगी साइद जानकारी किसी को होगी इतनी जो बंते जी को भारत के चप्पे-चप्पे की जानकारी है और काफी संस्थाओं के संपर्क में वो आए तो बंते जी लिखते हैं यहाँ पर ही अच्छा काम किया था है कि हो सकता है कि यह महाबोधी सोसाइटी हो पंते जी इसकी बात कर रहे हूं और चोंकर महाबोधी सोसाइटी में ही महाबोधी पत्रिका के वो जो है एडिक्टर थे चीप एडिक्टर थे तो जब बाबा साब से मुलाकात कुई थी उस समय भोसी में थे अलांकि लंबे समय तक इस संग्ठन के संपर्ग में रहा लेकिन बड़ी जल्दी ही इससे निरासा महसूस होने लगी जितना ज्वादा इससे देखा उतना ज्वादा निरासा महसूस करने लगा मेरा संबंद विजेश का संचालक मंडल से था जो अलग-अलग 40 लोगों से बना हुआ था थोड़े ही समय में मैंने ठून निकाला कि बास्तम में बे बौध नहीं थे इसका मुझे बड़ा आश्चरी हुआ पहले-पहल तो मैंने महसूस किया सब कुछ ठीक होगा और मैंने सोचा हालांके बे बौध नहीं थे लेकिन बे साइद बहुत ध्रम की सच्ची सहनभूती रखने वारी लोग होंगे लेकिन बड़ी जल्दी ही मैंने महसूस किया कि मामला यह उह नहीं था यह जानकर मेरी निरासा और बढ़ी कि संचालक मंडल के कुछ सदस्यों की ब कुछ मामलों में पक्के ब्रोधी थे फिर भी इस बहुत संग्ठन की गत्विदियों का संचालंग कर रहे थे अब इसमें कोई आचर नहीं होना चाहिए यानि बहुत धर्म के उसमें तो थे संगठन में लेकिन संगठन में होते हुए थी बहुत नहीं थे और बहुत धर्म का काम भी नहीं कर रहे बंदे जी आगे कहते हैं फिर मैंने खुद सोचने लगा कि भला ऐसा कैसे हुगा क्योंकि वे इसके संचालक मंडल के लिए चुने गए थे इसलिए वे इस बौद संगठन की गत्विदियों का संचालन कर रहे थे सभाविक रूप से वे बारसिक साधान सभा में चुने गए थे उन्हें इस बौद संग्ठन की साधान सभा के में इसलिए उपस्तित होना पड़ता था क्योंकि वे उसके सदत से थे वे इस संग्ठन के सदत से थे क्योंको उन्हों ने इसके लिए चंदा दिया हुआ, इसके लिए चंदा दिया हुआ था, और मुझे लगा कि यही बास्तविक कुसीवत की जड़ है, यह लोग थोड़ा सा चंदा देकर जहां चाते हैं, सामिल हो जाते हैं और कट पुतलियों की तरह नचाते हैं, बहुत बॉद्धों के समिठनों को जो है अब बॉद्ध चला रहे हैं कभी मेरे साथ भी ऐसी घटना घटी आगे कहते हैं आपको साइद आच्छरी होगा कि बॉद्ध धर्म के पृति बिना किसी सहानगूती के इस बॉद्ध समिठन की गत विद्यों को चलाने में अपना समय क्यों मैरे कई बरसों के अनुहुक की आदार पर मुझे लगा है कि कुछ लोग चाहते हैं किसी संग Steph से जुड़े रहें बेचाते हैं कि चाहे सामाजिक संगिठन हो चाहे ढार्मिक हो चाहरा राजनेतिक हो कोई भी संगिठन हो वे संचालक मंडल में सामिल होना चाहते हैं क्यों चला रहे हैं लेकिन वे गत्विदियों को चलाते रहना चाहते हैं मुख्य बात यह है कि उन्हें इसे चलाते ही रहना चाहिए मंत्य जी कह रहे हैं कि मुख्य बात यह है कि जो संस्थाने हैं वले वो संचालक मंत्रव हैं लेकिन वो गत्विदियां चलते हैं चाहिए आगे कहते हैं वो इस बहुत संगठन मैंने कुछ घटित होते देखा इससे बहुत संगठन के बारे मेरा ध्रम निराश हुआ मारी पूरी तरह से में जो है सचेत हो गया यहाँ पर पूर्म में 20 वर्स बितीत करने के पश्चार में एगलेंट बापस लोटा यहां के संगठन देख लिए भंतेजी ने उसके बाद जो एगलेंट पहुँच गए उन्होंने सोचा कि यहां चीजें कुछ अलग होनी चाहिए एगलेंट में संगठन है इसलिए लंडन में इस्थापित बहुत संगठन हों मैंने दो बर्स खर्च किये मैंने पाया थोड़े से कम प्यमाने पर लेकिन चीजें बिलकुल भारत जैसी ही यहां पर भी हैं मैंने पाया कि अनेग गैर बौध्धों को बहुत संगठन में महत्त पूर्ण भूड का निभानी होती है प्रिणान सरूप वे संगठन में बड़ी बुरी तरह कारिरत नहीं हो पाते हैं फिर मैंने बिलकुल नए बहुत संगठन की सुगात की तो कल आपको बताया था आगर दमचारिये बोधिप्रकाजी ने कौनसा संविछनता वो सबसे पहले उन्होंने सुगात की थी फ्रेंड्स और वेस्टन बुदिष्ट ओर्डर एफ डबलू बीओ उसके बाद उन्होंने इसको बना दिया डबलू बीओ वेस्टन बुदिष्ट ओर्डर इसकी शुरुआत मैंने पहले इग्लेंट में रहने के आद रहने लिए क्योंकि साधारत पहच्चम में और विशेशकर इग्लेंट के किसी सच्चे बहुत आध्यातमिक संग्ठन के लिए मैंने काफी बुद्जाज देखी वहां लोग जो है आध्यातमिक संग्ठन के लिए लालायत थे मेरे सामने एक बड़ी बात बड़ी हिसाब थी कि बहुत संग्ठन को संचालन गेर बुद्धों दारण नहीं किया जाना चाहिए भले इस संग्चर चलाने के लिए कितने ही माहिर क्यों न हाँ उनके द्वारा संग्ठन बिलकोल ही नहीं चलाया जाना चाहिए बहुत बड़ी सोच है बंते जीती है, यह हमको सोचना है, ऐसे लोगों द्वारा संचालन बिल्कुल नहीं किया जाना चाहिए, जो सक्ति और प्रभाव के पीछे पड़े हो, उन लोगों द्वारा भी नहीं चलाया जाना चाहिए, जिनकी बहुत धर्म में केबल बहुत दिक रुची हो, यह केबल, यह विरुकल साफ है, कि बहुत आध्यात्मिक संचालनों को बहुत धर्म के प्रती बचन बद्ध लोगों द्वारा ही चलाया जाना चाहिए, इनों ही लोगों द्वारा चला जाना चाहिए, जो धर्म के प्रती बचन बद्ध हैं, और बुद्ध की स जिन संगच्णों ने अपनी कारने चला रहे हैं वो लेकिन इस बात को वो महसूस नहीं करते कि बौध हो और आध्यात्यम गुरूप से जो है बौध हो तो बौध के बुद्ध की सिक्छा का आचर्ण कर रहे हैं तो आगे कहते हैं बंदिजी फिर मैंने स्वय में ही पूछा कोई कैसे जान सकता है कि बौध के प्रती बचनबद हैं एक कसर वो लेकिन कैसे हृए कि हम बार्ष्ट्व में बहुत धर महीं है। कोई कैसे जाना सकता है कि आद्धातिते तौर पर ये प्रेरित है, उसका माप्धन्ड क्या है, बहुत होना क्या है? और अंत्यत उत्तर इश्पाष्ठ होता गया, एक तरह से में इसके परती इश्पर्ष्ठ होता गया लेकिन अभी इसे मेरे बिलकुल ही नए प्रिकास में देखा। पास्तम में बहुत वह होता है जिसने स्रण गमन किया हो। जो बुद्ध, धम और संग के प्रती पचन बद्ध हुआ हो। दूसरे सब गरंथों में संपूर्ण तया, काया, बानी और मन से खुद को कटवद्ध किया हो। यानि पूरी तरह से समर्पित कर दिया हो उसने अपने को। बहुत गरंथों में विशेते पाली गरंथों में इसके कई उदान मिलते हैं। जब हम गरंथों को पड़ते हैं, हम देखते हैं, का बुद्ध बिच्छा-टन के लिए जगर जगर गुंगते थे। उनके बिच्छा-टन के समय किशी न किसी, चाहे बहुत हो। चाहे किसान हो, चाहे सहरी उबक हो, चाहे परिग्राजक हो, चाहे राकोई राजगुमार हो, चाहे कोई महला हो, उनका सामना होता था, उनकी बाच्चीत के दोरा, पहले और बाद में वो हव्यक्ति बुद्ध को कोई प्रसन पूछता था, और बुद्ध कभी-कभी उसे समझाते थे, उत्तर देते थे, कभी नपेतले सब्दों से उत्तर देते थे, कभी वो मोने रहते थे, कभी अत्यंत प्रेरित हो जाते थे, और वो जो है, कुछ कविता कहने लगते थे, कुछ पद्द गाने लगते थे, सांश छोड़ा जिसे उदान कहते हैं उसमें भी वो बात करते थे या वो सिंगनाद करते थे संपून और अध्पूर्थ कभी कभी बिल्कुल ग्रोधी अपने महान आध्धात्मिक अनुभव और उन्होंने जो सिखाया उस मार्क की भोसना करते थे जो कुछ बुद्ध ने कहा या नहीं कहा अगर वह सुरुता ग्रहन सील था तो परिणाम समान था परिणाम समान था वह दिल की गहराई में प्रेरित महसूस करता था कभी कभी इसकी बाहरी अभिव्यक्ति भी होती थी उसके रोंके खड़े हो जाते थे वो आशु बहाना शुरू कर देता था कभी कभी तीप्र आवेस के जटके में लखना ने लगता था का अपने लगता था ऐसा महसूस करते थे मानो स्रद्धा और प्रेरना से भर गए हो परचंड प्रकास की चम का हड का अनुभब महसूस करते थे उन्हें मानो मुक्ति की अनुभूति हो गई हो जैसे उनकी पींट पर लदा हुआ भोज उतर गया हो या अचानक किसी काराव का अचास से मुक्त हो गए हूं जैसे मानों उनका आध्यात में पुनर जन्म कु गया है आप हमारी आदर्स को याद कर सकते हो बाबा साहाँ ने जब धम ग्रहन किया था तो उसके बाद बाबा साब ने कितना अच्छी तरह से कहा है कि आज मेरा पुनर जनम हुआ है ऐसा हमको भी महसुस दुआता कभी जब जो है हमारे कल्यान मित्रे ने हमको जो हमारा नाम दिया था प्रिग्या रस्मी आज से चरंशी खतम हो गया आज से प्रिग्या रस्मी है महसुस हुआ था उस समय तो यह चन मानो उसके लिए जीवन का कोई नरायक मोर्व शिद्ध होता था अब भलाव है आदमी क्या बो प्रति उसका प्रतास क्या होगा राचीन बाली ग्रंथों के मुताबिक यह उद्धार व्यक्त करता था क्या करता था मैं बुद्ध की सर्ण जाता हूं मैं धंम की सर्ण जाता हूं मैं संग की सर्ण जाता हूं इस प्रति इसका उन उसका जो प्रतास अर्था सरंगमन होता अपनी संपून चकिलता और गहराई में पुद्ध ने जिस सत्य अस्तित्तु और जीवन का द्रसी जो दिखाया है उसके पृति वो बचन बद्ध होता था आसे में करवद्ध, अंजली बद्ध, सरना गत्धूं, उद्ध के प्रति, दम के प्रति और संग के प्रति वो पचन बद्ध होता था तो है अहसास इतना गहरा होता था कि उसके पास समरप्रण के अलावा और कोई दूसरा मार्ग नहीं होता था यह जरूरी हुआ, तो मरना भी चाहता था, और अंत तक वो जो बुद्ध की सरण में रहता था, किसी बुद्ध के लिए ऐसास क्या होता है, मैं जानता हूं, यही मापधंड है, जिसका बुद्ध और उनकी सिच्छाओं के प्रती प्रितसाद अर्था सरण गमन होता है, बास होता है, फुद्ध के काले में यही एक मापधंड था, और आज भी वही मापधंड है, बंते जी ने हमारे संग में तिरतन बहुतन संग में यही मापधंड जो है दिया, बंते जी कहते हैं सरण गमन हमारा प्रिथम है, जीवन से लिए हमारी दोयमें, जीवन से लिए कैसी बनते जी का जीवन आप पर सकते हो अच्छी तरह से देख सकते हो बनते जी तक्रीबर उनका आधा जीवन भिक्षू रहा उसके बाद भेजसर्ट में बी आपको दिखाई दिए टाई में भी दिखाई दिये पता नहीं क्या-क्या बदंते रहते तो उन्होंने जीबन सहरी को दूसरे नंबर बरक था है ना कि जो पहले नंबर पहले नंबर पर क्या है सरण कमानी आगे बंटे जी कहते हैं मैं देखना चाहता था कि बॉत्ध संग्ठनों का संचालन अन लोग समझता है कि तृस्तनों के परती बच्चन बद्ध है यह बात भी में साफ तौर पर देख पाया कि बच्चन बद्धों द्वारा संचालित बद्ध संगिठन साधान अर्थों से मात्र संगिठन नहीं होने चाहिए बलकि एक आध्यात्मिक आंदोलन होना चाहिए हम संग को क्या कहते हैं यह हमारा आंदोलन है यह संग नहीं है यह एक आंदोलन है तो आंदोलन होना चाहिए साइब हम इसे आध्यात्मिक समाज कहें जो समाज आध्यात्मिक खातिर सामविक रूप से बच्चन बद्ध है सुतंद्र विक्तियों का उह संग होता है आध्यात् और तठाकतित बहुत्रसंजटनों के इस प्रकार हमें आध्यात्मे ग्रूप से बचन बद लोग और आध्यात्यमिक समाज की आवसक्ता थी इस प्रकार बचन बदता से आध्यात्मिक समाज का उदय होतत होगा तो बंते जी ने हमको क्या दिया आध्यात्मिक व्यक्ति दिये हम क्या करते हैं यहां पर आध्यात्मिक तई सीख रहे हैं ध्यान कर रहे हैं इसको हम जो है आगे आगे चलते हैं पर आगे कहती एक और तथाकति संग्ठन नहीं बना रहे बहुत बड़ी बात है यह तो कि संग्ठन कुछ भी हो सकता है वो क्या कर रहे हैं जो संग भगवान बद्ध ने उस समय दिया था एक संग अर्था दीच्छा प्राप्त लोगों का संग जो प्रति हमारी बचन बद्द्द कागी संपूर्ण और अव्यक्ति और उस अव्यक्ति को चलाने से पहले बचन बद्द लोगों द्वारा प्राप्त समर्थन और बौद अर्थों में दीच्छा होती है निश्चित चन्दा देकर किसी भी संग्ठन का सदर से बना जा सकता है लेकिन जो स्वेम को प्रितिक्या बद्द करता है उसी का संग में समाविष किया जाता है थापना की या थोड़ी पारंपरिक बद्द भासा में एद कहा जाए तो सरन गमन और संग के आधार पर स्थापना की गई। पस्त है के वल यही एक आधार है जिस पर इसे इस्थापित किया जा सकता है। साइध आप आश्चरी चकित होंगे कि कम से कम आज की परिस्ती में एक और तथा कतिर बौद्ध संग की समिछन बनाने के बजाए इस बात को महसूस करने में और संग की सुवात करने में मुझे इतना अधिक समय क्यों लगा जहां तक मैं देख सकता हूँ कि इस के तीन कारणे आध्धातिमिक समास और अन्यधारमिक समिछनों के बीच भेद की इस परिस्ता के लिए मैं थोड़े पिस्तार में जाना चाहूँगा बंतेजी बता रहें आगे कि सबसे पहले मैं उसे जरत्त की आदतों के बलके रूम में प्याख्या करना चाहूँगा करीब सो बर्स पहले पहच्चे में बहुत धरम को जानने की सुगात हुई उस समय ग्यान की विशेष्ट है विज्ञान सम्मदित ग्यान का प्रचंट विस्तार हुआ अलग-अलग चीजों का अध्यन करने के लिए संस्थाइं इस्तापित की गए इन संस्थाओं की रचना में सामिल था सामान ने सदस्यत्त, पारसिक साधान सवा, पदाजिकारी, सदस्यताफीस, चंदे का भुकतान लिहाजा बहुत धरम के अध्यन के लिए पहले और बाद में इस प्रकार की संस्थाओं का बनाया जाना अटक था, जिसमें बहुत गरंतों का प्रकासन इत्यादी सामिल, आज भी संस्थाइं यही करती है, पैसा इकठा करती है, कुछ चबाएंगे, कुछ करेंगी, प्रोग्राम भी करती है, लेकिन जो भंते ही जो चाह रहे थे, जिस परवर्तन वो बाबा साहब चारते, बाबा साहब का जो लक्ष था, उसको संस्थाएं पूरा नहीं कर पा रही थी, वो आज भी नहीं कर पा रही है, जहां तक बहुत धरंके सद्धानतिक और विशुन्त, विज्ञानबादी द्रिश्टकोन का प्रस्न था, वे उप्योगी हो सकती थी, अब यहां पर में इन संस्थाओं कोई आध्यात में प्रमप्राओं की प्रती, विज्ञानबादी, विश्वत नीता पर प्रस्न नहीं उठाना चाहता, लेकिन जब हम बहुत धरंकी और ज्वादा विभारिक, ज्वादा आध्यात में और अस्तित संबदी तरीके से देखते हैं, ये ज्वादा उप्योगी नहीं, दुर्भा के बस इसे समझने के लिए में लोग असमर्त रहे, उन्होंने सोचा कि बहुत धरंके विस्तार के लिए इसी प्रिकारी की संस्थाओं की आवसकता होगी, जैसी बहुत धरंके अध्यान के लिए थी, और तो और जो लोग बहुत समिटनों महत्तुकूर्ण पदों पर आसीन थे, और जो रोजमर्रा कारिक उसके अंतरगर चल रहे थे, वे काफी संतुर्थ थे, अंतते हैं, उससे उन्हें कुछ अधिकार और सक्ती मिली हुई थी, जिसे वो छोड़ना नहीं चाहते थे, आज भी ये चल रहा है, कि एक संस्था बना ली, पद्यक्ष बन गए, चाहे कुछ मिले या न मिले, एक सक्ती तो मिली हुई, एक नाम तो मिला हुआ है, दूसरा और तीसरा कारण, पारम पर एक है, बंतेजी यहां पर कह रहे हैं, दूसरा कारण, अर्था सरन गमन का अव म बुल कम हो जाना, बुद्ध धर्म का बड़ाई लंबा इत्यास रहा है, संपूर एसिया खंट में दौवाज रूप से एक हजार सालता के अपहलता रहा, लाखों करोन लोगों ने स्वेम को बुद्धन सरन गर्चामी का पटन कर बुद्ध धर्म और संग के प्रती बचन बड़ किया, अंत्तय लोगों ने आधतन केवल त्रिस्वन और पंचील का पठनी जारी रहता है, यांतिर करूप से जो है, इसका पठन होता रहता है, वे बुद्ध लोग होने के नाते इसका पठन नहीं कर रहे थे, बलको उनके पालकों और पूरवजों का, पूरवजों ने भी इसका पठन किया था, कभी-कभी लोग समझते हैं कि वे पैदा ऐसी बहुत हैं, लेकिन यह अपने आप में ब्रोधा भासी है, आज कर एसिया के अधिकांस बहुत देशों की यह बास्तिमिकता है, बाबा साब का भासन, आप पढ़ सकते हैं, जो बाबा साब ने रं अब सरण गमन को बास्तिमिक प्यक्तिगत आध्धात में पचन बद्दता की अव्यक्ति नहीं समझा जाता, केवल स्क्रिशन और पंसील का पठन मात्र आपको विशिष्ट सामाजिक और सांस्कृतिक समूह का सदस्य होना देखता है, भारत में मुझे इसका खुब अब आया, उधारन के लिए मैंने पाया कि सिंगली, ठाई, पर्मी और भाती बद्द सभी मौकों पर जैसे बड़ी सामाजिक सभाएं, साधियां, अंतर याक्तराएं, नामकर्ण इत्याद में, त्रिस्रन और पस्षिर का पार्ट करते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन इ इसका क्या मेहत्व है, वे सभी एक अच्छा बहुत या आदरी नागरिक दिखने की खाते त्रिस्रन और पंसील का पार्टन करते हैं, दिखाई देते हैं, इसलिए फिर त्रिस्रन और पंसील का बहुत धरम के आदरसों के परती अपनी बचन बंदता की अव्यक्ति होने का प्रस नहीं, नहीं है, इसलिए मैं कहता हूं कि सरन्गमन का अब मूलियन किया गया, मैं ये नहीं कहता कि इसका हनादार या नश्ट किया गया, आगे कहते हैं भंदे जी, जहां तक भारत में मेरे संपून प्रवास के दोरान मुझे याद पड़ता है, कि किसी ने भी सील के सही उच्चारण को लेकर काफी सतरक थे, लेकिन उन सब्दों के बास्तिवक अर्थ पर कोई ध्यान नहीं दिया, इसलिए सरन्गमन के महत्तों की मुझे मेरी खोज करनी पड़ी, जैसे मैंने ये सब किया है, मैंने इसके महत्तों को जाना, पास्तम में ये सभी की मास मास्टर चावी है, बौध धरम की एक तरह से ये बंतेजी कहरें मास्टर चावी है, सरन्गमन बौध धरम की बड़ी ही जरूरी ऐसी कृती है, यह और यही बात आपको बौध बनाती है, यह बौध धरम की सबसे सरन्गतम और सबसे महत्तों चीज है, सबसे महत्तों चीज ह और एक बोध संग्टिंगी सुलुआत करके अर्था विक्व संग का महत्व पढ़ाने विशेश्थर आपचारिक विश्चु संग का महत्व पढ़ाने के बजाए किसी ने भी ऐसा संग प्रतिस्थापित करने के बारे में सोचा नहीं यह एक आखरी कारण है हाल ही में एद आप किसी गंबीर बोध विशेशतर दच्चीर पूरवी बोधों से कुछते हैं कि सच्चा बोध कौन हैं तो वे बेज ज़ग कहेगा कि सच्चा बौध अर्था विक्व है व आपसे कहेगा कि एद आपको दिल से बौध धर्म का आचर करना है तो आपको विक् या तो कर पाएगा या फिर नहीं कर पाएगा उपासक का सबसे अच्छा आचन अर्थात भिक्व को मदद करना है उसे भोजन देना है आश्रह देना है कपड़े देने हैं औस धीम हुईया कराना है इस तरह कोई उपासक पुन्यार्जन करके मृत्यू के परचाब स्वरग में या कम से कम प्रतिवी पर किसी संब्रद विक्ती के धर में पुनर्जन के रहने कर सकता है जो पुनर्जन की कंसेप्ट दे रखा है आज हमारे बहुत भिक्व लोग बोलते हैं क्योंकि सरनगमन का अबमूलेन होने से भिक्व संग का महत्त पड़ा सरनगमन का जो अबमूलेन हो गया इसका कोई महत्त नहीं रहा महत्त बहुत कम हो गया सरनगमन का इसलिए विक्व संग का जो है महत्त पड़ गया बहुत होने के नाते सरनगमन करने के बजाए आपको भिक्व बनना चाहिए स्वयम की बचनबदता का फिर यहां पर प्रस नहीं पैदा नह प्रूरत ही नहीं है बच चीवर धार्वन कर लिया चल देजिए दोर बन गए विपु पास्तम में धुक्व संके महत्तकों में कम नहीं करना चाहता नहीं तो यह एक दूसरे सिरे की भूम का होगी मेरे जीवन का आधा पढ़ा पंतेजी कहे रहे हैं मेरे जीवन का आधा पढ भिक्व रहकर बताया कई तरह से मैं सोचता हूं कि भिक्व का जीवन सरवोच संभावित जीवन है लेकिन बौद्ध होने के ना पे भिक्ष्यू बनने की आवसकता नहीं तिरे रत्नों के प्रती समर्पन यह प्रात्मिक है और किसी विशिष्ट जीवन पद्दुती सुई नबर पर होना चाहिए कुछ लोगों के लिए स्रणगमन की अविक्ति उनके भिक्ष्यू जीवन पद्दुती से होगी बुद्ध के कालखंज में बनते ही बता रहे हैं यहां पर और यहां हम भी बताते रहते हैं बहुत सारे ऐसे ग्रस्त हुए है जो अपनी उचाई कर प पासकों और पासकाओं ने आध्यात में विकास की बुलंदियों को चुआ है आप पढ़ सकते हैं अनात पिंडव को पढ़ सकते हैं विसाखा को पढ़ सकते हैं कितने हुए हैं गिरस्त जिनोंने आध्यात में विकास की उचाईयों को चुआ है पूरी तरह ऐसे बुद्ध अध्यास में भो गए अनेक बच्चनपद्द लोग एक जैसी जीवन-पद्दुती का अंद्रवाग करते थे लेकिन बच्चनपद्दता और जीवन-पद्दुती के बीच में का अंतर इस पर्ष्ट दिखाई देता है मैंने आगे कहते हैं भंते जी मैंने बिहार बासी जीवन में बच्चनपद्दता की अव्यक्ति के संद्र में बात की है जो हमारे बिहार बासी हैं अगर आप बिहार बासी हैं तो वहां तो बच्चनबद्धता कम से कम निभाईएं, वहां भी अगर बच्चनबद्ध नहीं तो फिर क्या फाइदा ऐसा? अर्था निश्टा पुर्वक बिहारवासी जीवन जीने के बारे में बोला है तुरुभाग्यबास हमेशा ऐसा ही नहीं है एसिया के अनेक भागों में बिहारवासी जीवन ने पचन बद्धता को इस्थापन किया है पहुदा बजाय सच्चा विच्चु जीवन के एक और चारिक विच्चु जीवन होता है बाबा साब ने लंगों में तभी तो कहा था कि ये विच्चु संग कामका नहीं है इनको जो करना चाहिए था वो नहीं हुआ जो कि बचन बद्धता नहीं थी वहां सरण गमन नहीं था मात्र जो है यहां तक था गर्दन से नीचे जाता ही नहीं था वो जुबान से कहते थे तिसरण पंसील जुबान से लेते थे कुछ भी नहीं है कही भी प्रकुल इसी प्रकार भिक्षू और भिक्षू जीवन के नियमों का बास्तविक अर्थ जाने बिना मात उच्चारन करते रहते हैं। उसका महत तो नहीं समझते कि इसका महत क्या है महत समझेंगे तो कि आगे बढ़ेंगे इस विशेश दिर्ष्टिकों से अब हम देख सकते हैं कि संग की शुरुआत करने के बजाए और एक बहुत संगठन की इस्थापना क्योंकि उन्होंने सोचा कि उनके पास पहले ही संग ह उनके पास पहले ही संग है जब एक ऐसा नहीं है अधिकांस इस्थानों पर संभुत है अधिकांस लोग बास्तम में बाहरी और इंत्रवत समान जीवन व्यतीत करते हुए दिखाई देते हैं जैसे ही आप सरन्गमन पर जोड़ देने लगते हैं तब विहार बासी जीवन को अधिक मेर्त देने लगते हैं जब आप सरन्गमन पर जोड़ देने लगते हैं तो आप जो है बिहार बासी जीवन के लिए निकलने लगते हैं उस पर आप जोड़ देंगे कि मुझे एकांत वास करना है, मैं जाऊंगा, मुझे शिविर में जाना है, वो बिहार वासी है, बिहारी तो है हमारे जहां पर शिविर होते हैं, आप बोर धरन में चले जिए, किसी सिविर के दर में चले जाए, बिहारी तो है वहाँ पर, और जीवन का हम जो है, मैं तो उच्षत चीवन-पंदुति का चुरिकार करना सहज हो जाता है अगर सरणगमन शही माइप अ 다음에 हम का हुए लेते हैं पूरी तरह से भावनाव कर लेते हैं तो हमें इसकी समझ आएगी और फिर हम जो है रुकेंगे नहीं, फिर हम जो है रुकेंगे नहीं, हम चलते रहेंगे, कदम दर कदम आगे बढ़ते रहेंगे, अपना आध्यात में विकास करते रहेंगे, आध्यात में विकास के साथ हमारा इस जीवन का वी विकास होता चला ज कि उन्होंने सरणगमन को प्रत्म तक क्यों रखा गया है। जीवन से लिए हमारी कैसी भी होनी चाहिए। हम किस कहीं भी रह सकते हैं, जो कह ये अंतरराष्टिय संग है, अंतरराष्टे आंदोलन है, उसे अंतरराष्टे बनाने के लिए बंते जी ने, जो इसके बीच में दिया है, मद्द केंद्र में दे रखा है, सरण गमन हमारा पक्का होना चाहिए, तब ही हम आगे बढ़ सकते तब ही एक उत्कえてर्ष्ट बन सकते और बाबा साहब के सपनो का जो परिवर्तन बाबा साहब चाहते रोकर करो सब्सक्राइब करनार